चाइना मंजा को भी काट देगा।
चील घात भाई।
सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब।
हाँ सब्सक्राइब करो। Hello guys, welcome back to our channel. आ गए हम वापस से। आज क्या आज दिखाने वाले हैं आपको, चलिए बताते हैं। आने वाली है भाई मकर संक्रांति खिचड़ी, जो कि आप जान रहे होंगे कि बनारस में काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ है भाई इस चीज़ का।
खिचड़ी
लोग काफ़ी मन से पतंग उड़ाते हैं और हम भी अपने बचपन में काफ़ी उड़ाए हुए हैं और अभी भी उड़ाते हैं, पर बचपन की बात कुछ और थी। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा उड़ती थी पतंगें, थोड़ी थोड़ा कम हो गई है, पर हम आपको दिखाते हैं कि अगर आप खिचड़ी के लिए पतंग लेना चाहते हो तो चलो कहाँ से आप ले सकते हो।
मेरा तो अभी बचपना चल रहा है।
आपको हम पहले वीडियो दे देने वाले हैं कि आप कहाँ से पतंग ले सकते हो, हमने कहाँ से अपने बचपन में पतंग खरीदी और उड़ाई है और कहाँ पे अच्छे प्राइसेस में आपको चीज़ें मिल पाएंगी।
और क्या खरीदी
नक मांझा ये सब चीज़ें काफ़ी ज़रूरी होती है।
सस्ती पतंग अच्छी पतंग।
हाँ, तो अगर आप बनारस में हो तो ज़रूर देखो भाई, लाइक शेयर सब्सक्राइब करो चैनल को और बने रहो। तो चलो दिखाते हैं आपको, हम आ गए हैं भाई दाल मंडी के तरफ। दाल मंडी आप जान रहे होगे कहाँ पड़ता है। अगर आप बनारस में हो, बाहर से आ रहे हो इधर अगर कुछ दिन बिताने के लिए, तो पूछ सकते हो लोगों से कि दाल मंडी कहाँ से जाना है भाई। काफ़ी सही जगह है, यहाँ पे आपको
ये दशाश्वमेध घाट से ठीक पहले पड़ती है मार्केट।
हाँ ज़्यादातर चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। हम तो भाई आ गए हैं, हम दाल मंडी में एंटर कर चुके हैं। आपको गाड़ी लेके नहीं चलना है दाल मंडी में। अगर आप आ रहे हो तो गाड़ी कहीं आप लगा दो बाहर, क्योंकि गाड़ी अगर नहीं लगाते हो तो काफ़ी दिक्कत होने वाली है आपको। इधर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो जाता है भाई, क्योंकि पतली सी गली है। आप ये देख रहे हो, काफ़ी पतली गली है।
यहाँ पे हर एक चीज में हर एक चीज
मंडी में हर एक चीज़ मिलती है। एक दिन आपको दाल मंडी का हम प्रॉपर व्लॉग देंगे और आपको कुछ ऐसा चाहिए हो जो कहीं ना मिल रहा हो तो वो हमें बताना, उसका भी हम आपको कुछ ना कुछ इंतज़ाम करा के देंगे कि कहाँ से आप ले सकते हो।
बताएंगे कहाँ पे मिलेगा।
और होलसेल मार्केट जाननी है तो वो भी हम बता सकते हैं भाई। नॉलेज अपने को हर एक चीज़ में, हर एक फील्ड में यहाँ पे है, क्योंकि बचपन से भाई बनारस में है और दाल मंडी के गलियों में हम काफ़ी घूमे हुए हैं।
किसी का मोबाइल वोबाइल टूटा हो तो वो भी यहाँ पे बन जाएगा।
थोड़ा सा आपको मैं नींद में लग रहा हूँ क्योंकि ठंडी आ गई है भाई, तो काफ़ी हाँ सो सो के <laughs> सोया, उठा, खाया, आ गया, व्लॉग बनाया, फिर सो गया।
खाली सो रहा, खाली सो रहा है, कोई काम धंधा नहीं इसको। थोड़ा ब्लॉग बनाया फिर सो गया।
तो ये चीज़ें चल रही है आजकल भाई।
<laughs>
व्लॉग बनाने की इतनी खुशी थी, सुबह सुबह उठते उठते गिर भी गया हूँ एक चक्कर, लेकिन फिर भी व्लॉग बनाने ढीठ की तरह आ गए।
ठीक के तरह आ गया।
इधर पीठ दर्द कर रही है, गिरे हुए हैं साला एकदम पूरा फैल गए थे, और उसके बाद भी आ गया। अबे फोन गिरा भाई दो तीन सीढ़ी ऊपर से एकदम नीचे, ये वाला हमें लगा गया साला नया नया फोन है, मार खाऊंगा अलग, गिरा हूँ अलग, अब क्या होगा।
ये वाला अच्छा। <laughs> बच गया,
तब साला फिर गए हैं।
जान में जान रह गई।
अब फिर हम देखे नहीं ना हमें चोट लगी कि नहीं, पहले जाके देखे फोन टूटा गया, फोन उसी तरह पड़ा हुआ है। बोला अरे यार क्या मालिक गिर गए क्या, हम लोग भी एक तो बना दिया जाए क्या, क्या मालिक आज व्लॉग नहीं बनाइएगा क्या।
क्या मालिक <laughs> गिर गए क्या? <laughs>
बोल रहे थे कि व्लॉग बना करके खूब फेमस हो जाएंगे, अब व्लॉग बनाने से पहले सो रहे हैं, इनका देखो।
फेमस होना है, पैसा कमाना है। अजी मालिक उठिए।
हम लोग भी निकला जाए, एक चक्कर बनाया जाए कुछ ऐसा। तो भाई दाल मंडी के गलियों में आपको इसीलिए मना कर रहा था कि
वैसे सच बताए तो भाई हम पतंग कभी खरीदते नहीं थे, हम खाली लंगड़ मार के उठ या तो नोचते थे या तो लूटते थे दौड़ दौड़ के, और हमें उड़ाना था भी नहीं, लूट लाट के भाई को दे देते थे, भाई हमारे उड़ाते थे।
<laughs> हाँ हाँ नहीं हम तो भाई हम तो बचपन से नहीं हम तो बचपन से ना, जब साकिब था साथ में तो उसका शुरू से ये सीन था, हफ्ते भर काम इधर उधर अपना पापा के साथ हाथ बटाए, पैसा जुटाए और सौ रुपये उसको एक हफ्ते में मिलता था।
हाँ अरे पैसा निकाले, हाँ पतंग में लगा दे,
सैटरडे को मिले और सैटरडे को मेरे साथ जाए पतंग खरीदे, वो गंगानगर कॉलोनी के पास जो पतंग वाली है, आ, समोसा वाला है, हाँ उसके यहाँ बैठे, एक लैलून का अंटा हर संडे और चालीस रुपए की नक, पचास रुपए यहाँ हो गया और पचास रुपए की पतंग,
हाँ समोसे की दुकान के पास <laughs> हट ले ले, हाँ हट जा भाई,
पचास की क्या पतंग, चालीस की पतंग लिया जाए हम लोग, तो साढ़े तीन वाली लिया जाए, तीन साढ़े तीन वाली या फिर चार वाली।
पैसा बर्बाद करने की तुम लोग की बचपन से आदत रही है भाई।
सुनो इतना हुआ और दस रुपए जो बचा, दस रुपए में वो ले टेप और वहीं से हाथ पे लपेट ले।
हाँ <laughs> हाथ लपेट,
हम्म और घर पे जब बस पतंग ले आए, घर पे मेरे रखे और उसके बाद अपने घर चल जाए। फिर मुंह हाथ धो के खाना वाना खा के शाम होने से पहले साढ़े तीन चार बजे तक, दो बजे छुट्टी होती थी, एक घंटा खाना पीना खा के फिर आ जाए घर।
हाँ हाँ
उसके बाद हमें लगता है छः साढ़े छः बजे तक दोनों लोग छत पे पतंग उड़ी है, तो एक एक वो कर लिया गया ना हम लोग, एक बारी तुम एक बारी हम, दस पतंग रहे वो पाँच पाँच पतंग हो जाए।
भाई कभी उड़ाना भी नहीं, मतलब पाँच पाँच सौ सही है।
तो ये अपना पूरा संडे का दिन ऐसे जाए।
बाप लोग का पैसा यही सब बर्बाद की ना भाई लोग, हम लोग तो लूट लाट के पापा लोग का पैसा एंजॉय भी करते थे
तो भाई इस मार्केट में आप देख रहे हो हम लोग पैदल चल रहे हैं, काफ़ी काफ़ी देर से चले जा रहे हैं, हमें लग रहा है दस मिनट हो गया।
भाई। हर चीज़ की यहाँ पे, हर सामान यहाँ पे मिल जाएगा, जो भी आदमी आप लेना चाहें, कपड़े से लेके जूता और फेक ज्वेलरी, आप फालतू सामान जो भी है सब
हाँ हर एक चीज़ अवेलेबल है, कोई भी चीज़ आपको चाहिए।
अवेलेबल है। लेडीज़ से लेके जेंट्स और बच्चों तक का सारा सामान मिल जाएगा।
और मतलब आप सिंगल लेना चाहते हैं वो भी है, होलसेल में आप मतलब बल्क में ले जाना चाहते हैं वो भी है भाई, हर एक चीज़ की मार्केट यहाँ पे।
होलसेल मार्केट भी है।
तो आपको सब हम दिखा सकते हैं, बट एक व्लॉग में हो नहीं पाएगा, तो इसके लिए हम अलग अलग बनाएंगे एक।
आज सिर्फ मकर संक्रांति के उस पर पतंग का ब्लॉग बनेगा हम लोग।
हाँ आज बस पतंग का बनने वाला है तो।
आज पतंग लिया जाएगा और दिखाया जाएगा कहाँ से सस्ती मिलती है।
और हाँ, और ऐसा ही नहीं है कि आपको हम दाल मंडी का बस दिखाने वाले हैं, और भी जगह आपको हम दिखाएंगे, एक दो जो मेरी पर्सनल फेवरेट है। और खैर
जो एरिया के आसपास हो वहाँ आप जाके ले सकते हैं, जहाँ तक हम लोग दिखा सकते हैं।
हाँ, लेकिन खैर दाल मंडी तो भाई समझ लो एक मिडिल हो गया बनारस में।
हाँ मिडिल हो गया बनारस का।
हाँ, कि यहाँ पे सबको ही आगे पतंग ले जा सकता है, इसलिए हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं। और आप एक बार मार्केट देख लो कि कितनी भीड़ है यहाँ पे, क्यों आपको गाड़ी लेके नहीं चलना है यहाँ पे।
भीड़ देख रहे होगे भाई और मार्केट देख रहे होगे आप, दोनों साइड मार्केट है और भीड़ तो समझ लो बस ऊपर चलने की जगह नहीं है।
फ्री में सामान बट रहा है
वो देखिए, हाँ ये ऊपर भाई जगह नहीं है, नहीं तो ऊपर लोग लटक के जाते तार पे, इतनी ज़्यादा भीड़ यहाँ पे है, हम आगे नहीं निकल पा रहे हैं भाई।
यहाँ पे, सामान फ्री में बट रहा है।
ये मार्केट बचपन में तो हम आते थे तो ऐसा लगता था खो जाएंगे, लेकिन अब इतनी आदत हो गई है यहाँ पे कि आदमी कहीं भी निकल जाए तो अपने घर पहुँच जा रहा है। हाँ हाईवे बना है भाई, हाईवे। अरे यार अरे यार हम लोग फंस गए भाई, फंस गए भाई।
बहुत तेज चलो,
मैं बाइक भी लेके यहीं आ जाओ तू लोग
आगे
भाई। ये मेरी फैन फॉलोइंग आप देख सकते हैं, लोग, मैं चल नहीं पा रहा हूँ, मैं उड़ के जा रहा हूँ।
चलते रहिए, चलते।
थोड़ा सा खाली हुआ भाई, हम अब कम से कम अपने पैर से चल पा रहे हैं, नहीं तो कब से ढकेला के आगे बढ़े हम लोग इतने देर से। और इसमें मैं कट नहीं लगाने वाला हूँ एक भी भाई, तभी आपको इसका असली मज़ा समझ में आएगा। तो कहीं कुछ थोड़ा दिक्कत समझ में आए तो भाई मैनेज कर लेना।
तेरी जात का।
नहीं असल में ना चाइना नग मिलना बंद हो गया है, मतलब वो बोला जा रहा है नहीं मिल रहा है, लेकिन मिल तो रहा है भाई, लोग ले रहे हैं, हम लेना असल में बंद कर दिए हैं, हम अब नहीं लेते हैं।
हाँ नहीं भाई, मैं ही तो लेता हूँ पचपन रुपए का। इंडिया में कोई भी चीज़ बाइकआउट या बैन नहीं हो सकती भाई, जितना हमको लगता है।
हाँ हाँ हम लोग तो अब बाहर है।
यहाँ की पब्लिक
अबे इधर ही थी दुकान भाई,
साले यहाँ पे कपड़े की दुकान कई सौ साल से है।
कई सौ साल से। क्या है, झूठ बोल रहा है साला।
और क्या हर साले यहाँ पे
तुम बस हमें हमें गलत साबित करने में रहते हो भाई कि कैसे इसको गलत कर दूं।
बाबू, जब हमारे पर दादा यहाँ पे लकड़ी चलाते काटते थे ना, लकड़ दादा, तो यहाँ पे कपड़े की दुकान थी
हाँ नहीं असल में यहाँ पे नहीं तो थोड़ा सा पीछे थी, लेकिन इसी इसी जगह पे थी थोड़ा सा आगे में।
हर जगह। हमने आज तक यहाँ पे पतंग की दुकान नहीं देखी है। तुम साले पता नहीं कहाँ से बोल रहे हो यहाँ पे पतंग की दुकान है।
अबे तो <laughs> असल में दालमंडी आपको घुमाना था,
चूतिया बनाया तुमको <laughs> समझे भाई, खाली चूतिया बना रहा है सबको
असल में आपको दालमंडी घुमाना था, इसलिए मैं लेके आ गया।
साले
अंदर वाले में होगा, अंदर तो खाने वाला है।
हरामी।
अबे आगे है भाई, अबे याद है हमको पूरा प्रॉपर, हम कहीं से।
मत आना भाई दल मंडी, इधर भी तो कतई मत आना।
हाँ लेकिन नहीं, शाम वाम में रात में जब थोड़ा,
अबे हर टाइम भीड़ रहती है भाई बनारस में, अरे दल मंडी में खास तौर से।
अबे संडे को ज़्यादा भीड़ है भाई, संडे को नहीं आना है।
हाँ
और कोई दिन जैसे मंडे ट्यूसडे को आ गए ना तो थोड़ा खाली रहे, थोड़ा खाली रहेगा, ज़्यादा नहीं, इतना रहेगा कि आप बस सामान अपना लेके जा पा रहे हो।
तब आ सकते, थोड़ा खाली रहे। जिंदगी सवार दो एक चश्मा ले लेगा बे।
चश्मा सही मिल रहा है? हाँ भाई, भाई को चश्मा लेना है तो एक आध चश्मा दिखा देते हैं।
नहीं समझ में आ रहा है और देख लो ना। ये गली आप देख रहे हो, एंटर यहाँ से हुए, फिर फटाक से यहाँ आ गए।
ये चौक से एंट्री लेना है, नहीं सड़क वाली एंट्री नहीं है।
हाँ तो ये देखो पतंग आपको अब यहाँ पे दिख गई होगी,
तो बढ़िया हम अपना अंटा लेके चले जा रहे हैं।
इतनी सारी पूरी लाइन से पतंग की दुकान है। ये तो पहले हम लोग को चार चार रुपए की मिलती थी, अभी नहीं नहीं में पाँच सात रुपए की होगी। पाँच सात की हमें लगता है आठ दस की होगी भाई, आठ दस की होगी।
आठ दस की होगी।
जब हम लेके गए जो चार रुपए की ना, वो अभी के टाइम में नहीं नहीं से दस रुपए में मिलेगा भाई। हम सेव करके रखे थे।
चील की पतंग, चील की निगाहें,
हाँ चील घात भाई,
चील। ये देखो
ये पूरी मार्केट आपको पतंग की दिख रही होगी भाई। आखिर में एक घंटा आपको घुमाने के बाद हम देख यहाँ से एंट्री लिए। हाँ
सब होल सेल में लग रहा है।
हाँ पीस में इधर नहीं मिलता होगा।
हम्म पीस में नहीं मिलता होगा।
हाँ कोई को लेके जाना है अगर मान लो, उससे बारह भी यहाँ पे पीस के हिसाब से होगा कि बारह तो पीस हो गया भाई।
हम्म <laughs>
हाँ बोलो कि
दो दर्जन
तो इधर क्या है यार,
यहाँ कैनेडियन पतंग।
उनसे पूछते हैं थोड़ा प्राइस वगैरह आपको बताते हैं क्या चल रहा है रेट अभी, क्योंकि वो भी ज़रूरी है भाई। आप पहले से जान जाओगे तो उस हिसाब से पैसे वैसे लेके निकलोगे। और नग तो इधर से लेने लायक नहीं है। आ, मांझा वगैरह उसके लिए अलग शॉप है, वो मैं दिखाऊंगा अगर अब ओपन रही तब, क्योंकि अब भाई काफ़ी चीज़ें बदल गई है पहले से।
यो तो बात सही है गुरु।
पहले की तरह अब नहीं रही चीज़ें, पहले मिल जाता था तुरंत, अब नहीं मिल रहा है।
आइए तो चचा से पूछा जाए क्या पतंग की प्राइस वगैरह है और कौन सी साइज़ की कितने की पतंग होगी।
अबे ये तो काउंटर बताया तो इतना लंबा कैसे सात हजार कई दिन लगेगा।
पतंग वगैरह रखेंगे, नथ वगैरह रखते नहीं है, बस पतंग। उसके लिए कहीं और दुकान है। हाँ वो आगे और पतंग क्या मतलब ऐसे हाथ ले, ले जा सकते हैं या फिर हमको पूरा लेके जाना होगा ज़्यादा ज़्यादा?
हट, सीधा सीधा ना डिजाइन है चौकोट काउंटर बना तो कहाँ कही तू तो सही है, तू खुद वैसे बताए हो।
जाता है।
सात हजार रुपया कहाँ से दिए बेटो काउंटर बनाने का, दो दिन का खाली सीधा सीधा।
तो ये सब पतंग क्या क्या देती है मतलब लेके अगर हम जाएँ छः पड़ेगी, छः सौ का आएगा भाई साहब। बड़ी पतंगों में भाई तो और ज़्यादा होगा।
अब भाई जो भी हो दुकान उकान तुमको बता दिया, तू पैसा क्योंकि ए बी सी डी हमें जानकारी है नहीं।
छः छः रुपये ये वाले दे रहे हैं, छः रुपये।
हाँ
छः रुपए की
हाँ और तो भाई वो छः रुपये तो ये सब समझ लो हमें लगता है।
पूछ लो प्राइस।
अंकल क्या होगा इसका रेट?
तीस रुपये भाई। हम लोग जब काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया प्राइस, हट जाओ।
अबे तो भाई हर चीज़ का प्राइस बढ़ रहा है तो इसका नहीं बढ़ेगा क्या?
पतंग में पतंग में कागज़ लग रहा है भाई,
बाबू
दिक्कत बहुत ज़्यादा है भाई।
गोंद लगता है, कागज़ लगता है, डंडी लगती है, पेड़ कटता है, हर चीज़ की तो वो है।
और यहाँ पे कौड़ी के हिसाब से भी नहीं भाई, यहाँ पे मिल रहा है सैकड़ा के हिसाब से। तो नहीं वो भी नहीं देगा, जब ये सैकड़ा के हिसाब से दे रहा है भाई वो भी देगा।
कौड़ी के हिसाब से तुम्हें अंदर जहाँ गए थे हम लोग वहाँ। अच्छा सैकड़ा मतलब सौ,
सौ पतंग एक बार में, उससे नीचे बात नहीं है।
छः सौ की, छः सौ की सौ डो।
हाँ हाँ छः सौ की सौ पतंग। अबे छः सौ में भाई ना पूरा मार्केट खरीद लेते हैं हम पहले के टाइम में।
तो पहले का टाइम दोस्त चेंज हो गया है।
सौ रुपये में
पहले चालीस रुपये पेट्रोल आता रहा, अब सौ रुपये पेट्रोल आता है।
हमें अब ये हमें अब ये मत बोलो भाई, सुनो तो बात।
क्यों ना बोले भाई। <laughs>
जो हमें लग रहा है अब कि हम पतंग उड़ाना क्यों बंद किए, हमें पता चल गया।
हाँ
पहले क्या करते थे हम, पतंग हमेशा खरीदे ना बंद कर दिए थे।
चोरी करते थे।
नहीं बगल वाले छत पे ये सब बच्चे पतंग लूटे हैं सब जाके, बाहर बाहर से लूट के लाए बड़ी बड़ी पतंग, और हम क्या करें इन सबको कम पैसे दे के ले लेते थे आधे दाम में।
हाँ <laughs>
बोले कि भाई अब तुम लूट के लाए हो तो आधे दाम में पतंग दो।
और क्या,
अब जैसे सात रुपए की पतंग है तो हमें तीन रुपए की दो रुपए की मिल जाए तो
डील करता था बचपन से, ये डीलर है।
भाई मिलते क्या दो दो रुपए तीन तीन रुपए, और बहुत जुटा लेना खिचड़ी के पहले। हम ये ट्रिक लगाते थे, खिचड़ी के टाइम पे देगा नहीं कोई, तो हम क्या करते थे पहले ले लेते थे दिसंबर में ही पतंग लेके इन अगल बगल दो घर से बात कर लेते थे कि तुम लोग पतंग लूट के लाओ हम लेंगे, हम खरीदेंगे।
देगा नहीं कोई। हाँ <laughs> हमें दे दो, मैं ही खरीदूंगा।
हाँ, और सौ रुपये लेके जाए छत पे और बोले जितनी पतंग है सब दे दो पहले, सब हमें दें सब।
<laughs> सब दे दो।
उसके बाद भाई उन सब में सेलेक्ट करें कौन सी अच्छी पतंग है, फिर उसमें से बोले कि इसका रेट लगाओ, तब वो बोले कि छः रुपये, हम बोले एक रुपये, करते करते दो रुपये ढाई रुपये पे डन होता था।
<laughs> कौन सी सही है? <laughs> इसके अंदर भी आ, अम्मी उन की वो खूबी है।
ज़रूरी है ना भाई ऐसे डील करके हम अपना पैसा बचा लें और घर से हमको मिल जाए पाँच सौ रुपये, और पाँच सौ रुपये में भी पैसा बच जाए ना मेरा।
और क्या। <laughs> तब क्या। <laughs> तो भाई अब हम लोग यहाँ से बाहर निकल रहे हैं, अब चलेंगे किसी और मार्केट में।
हाँ
आ, यहाँ पे तो वैसे हम लोग कुछ कुछ खास दिखा नहीं, और प्राइस तो भाई पतंग की तरह आसमान छू रहा है।
आसमान छू रहा है, आसमान छू गया भाई प्राइस, हवा में है एकदम।
<laughs> अब पतंग आसमान इसी यही वजह है साला कि पतंग उड़ क्यों नहीं रही है इतना सब साले उसको महंगा कर दिया ना इंजॉयमेंट को।
हाँ इतना ज़्यादा भाई देखो, हाँ अनएथिकल है ना एकदम भाई, इतना ज़्यादा महंगा क्या लग रहा है पतंग में तुम्हारा, ये बताओ ना तुम।
हाँ
बनाने में नहीं कुछ ऐसी चीज़ लगती कि जो महंगी हो गई है। तो भाई आपको पता चल गया होगा, दाल मंडी आप इंटर किए इधर से और फिर सीधे जाने के बाद लेफ्ट मुड़ गए तो आपको पतंग की दुकान दिख जाएगी। लेकिन भाई यहाँ पे मतलब कम पतंग लेने के लिए नहीं आते लोग, ज़्यादा पतंग लेने के लिए आते हैं। और जिनको ज़्यादा चाहिए मतलब कम चाहिए उसके लिए भी मैं बताऊंगा कि उसके लिए शॉप आपको कहाँ मिलने वाली है। ये तो खैर हो गई ज़्यादा पतंगों की बात, और मैंने रेट भी आपको दिखाया वो जो नॉर्मल साइज़ की पतंग थी जो आप पहले कभी दो रुपये तीन रुपये में ढाई रुपये में लिया करते थे, वो अभी छः रुपये की है। प्राइस डबल ट्रिपल ऐसे हो गया है। बट अब क्या कर सकते हैं भाई, जिसको उड़ाना है वो उड़ा रहा है, लेकिन कम उड़ती है काफ़ी में।
कम उड़ती है।
तो एक पतंग नहीं दिखेगी आपको यहाँ बनारस में। जब दिसंबर के बाद से ही, दिसंबर शुरू हुआ तभी से पतंग इतनी ज़्यादा उड़ने लगती थी भाई कि आप बता नहीं सकते। आपको मतलब रास्ते में खतरा हो जाए आपको चलने में।
हाँ जरा डर लगती थी गर्दन ना रेता जाए। ये है ना,
हाँ इधर भी एक है भाई, ये देख रहे हो आप, दिख रहा है कुछ।
यही लगा है।
ये
हाँ
नाम बताओ, तुम्हारा नाम क्या है?
नाम बताइए, कौन से लोकेशन पे है?
हाँ, क्या नाम
सोनू नाम है,
अच्छा तो भाई का नाम
पड़ेगा भाई आपका?
सोनू सोनू सोनू
सोनू भाई का नाम है।
सोनू नाम है।
और ये दुकान किस एरिया में है?
और
है।
दुकान किस एरिया में पड़ेगी?
ये हनुमान फाटक।
हनुमान फाटक में पड़ेगी।
हाँ तो ये पतंग आप दिखाएं, ये क्या रेट की है भाई?
ये वही चौदह।
चौदह रुपए की है। और अच्छा मतलब ज़्यादा लेने पे सौ,
सबसे सस्ते में कितने की पड़ेगी? सबसे सस्ती वाली कौन सी है?
सबसे सस्ती वही छः रुपये की है। प्लास्ट प्लास्टिक है, प्लास्टिक साढ़े तीन की चार की है।
छः रुपये की स्टार्टिंग से है प्लास्टिक में।
तो दिखा दीजिए एक बार सबसे सस्ते में क्या हमें मिल पाएगा। और
ये सबसे सस्ते में है।
अच्छा ये सबसे
ये कितने की? साढ़े तीन रुपये की है।
हाँ चार की है, साढ़े तीन की है।
चार साढ़े तीन रुपये की।
साढ़े तीन।
हाँ।
अच्छा और थोड़े महंगे में फिर हमको अगर मान लीजिए आठ रुपए तक हम लेना चाहते हैं कुछ।
आठ रुपये में भी मिल जाएगा।
हाँ
और अगर होल सेलिंग मतलब देते हैं आप लोग कि बल्क में ले तो कुछ कम पड़ेगा?
फुटकर फुटकर
फुटकर ही बेचते हैं खाली।
हाँ
अच्छा,
या आठ रुपये की है,
ये आठ रुपए तक, ये आठ रुपए की पतंग। यहाँ पे फुटकर पतंग है बस सात रुपए।
सात की है। ये सब पच्चीस की है,
ये इंडियन वाले देखो
ये पच्चीस की आप देख रहे हो भाई,
ये सब तीस की है।
भाई, देखो
और धागे
साइज काफ़ी है।
जो भी पतंगबाज लोग हैं भाई, सबसे बड़ी पतंग ये दिखेगी तीस रुपए की आपको।
हाँ
धागे वाली मंजा वंजा सद्दी उद्दी सब मिल जाएगी, टेप वोप रेशम पड़ती सब।
अच्छा सब है। क्या रेट है उन सब आ, धागे वाले ना?
धागे वाली उसका।
धागे वाले का डेढ़ सौ है।
हाँ एक आध अगर खुला हो तो दिखा दीजिए हमको धागे वाला।
और वो खुला नहीं बिकता है, वो सब रील से बिकता है ना,
अच्छा पैक ही रहता है।
अच्छा अच्छा, पैक में दिखता
टेप से बिकता है।
अच्छा यहाँ पे है ना,
दिखा दो नीचे करके।
यासीन का है,
ये देखिए ये सब है। ये आपका धागे वाला, ये धागे वाला आपका नक है, लैलून वगैरह यहाँ पे रखा हुआ है। रेट है इस सब का कैसे रेट है भाई?
ये डेढ़ सौ की है, ये ढाई सौ की है, पांडा है।
अच्छा ये कितना होता है इसमें?
चाइना मंजा को भी काट देगा ये अच्छा है।
वो ढाई सौ की है।
अच्छा अच्छा
चाइना मंझा से बेहतर ये आपको पड़ेगा।
हाँ
और कोशिश करें आप लोग चाइना मंझा से ना उड़ाएं,
हाँ और ये हाँ यही सब यूज़ करें भाई के यहाँ अवेलेबल है, कोई आ रहा है तो ले सकता है।
ये सब ज़्यादा यूज़ करें।
क्या रेट इन सब का बताया आप?
ये ढाई सौ है, ये डेढ़ सौ का है।
ढाई सौ। और कितना रहता है इसमें?
हैं इसमें मजे का रहेगा, पूरा मीटर से रहता है।
अच्छा अच्छा मीटर से रहता है।
पहले किलो के साथ बिकता था ना?
नहीं नहीं ये किलो से नहीं, वो चाइना वाला बिकता है।
अच्छा, चाइना वाला बिकता था।
वो चाइना वाला।
ये धागा है, धागा है, बरेली का बना हुआ धागा है। देखिए धागा दिखाइए, धागा किनारे पे,
ये आपका
ये देख रहे हैं भाई,
किनारे पे देखिए धागा है।
किनारे पे देखा,
ये देख रहे हैं।
ये सूती धागा है।
ये सूती धागे वाला भाई आपका मांझा मिलेगा,
हाँ, और ये पूरा आपका हो गया परेता। ढाई सौ इसका रेट बताया भाई ने, और काफ़ी इसमें है। आप पूरा आपका खिचड़ी चल जाएगा भाई अगर ले रहे हो तो। और हाँ काफ़ी अच्छा है भाई, ठीक है।
खिचड़ी बीत जाएगा।
और आपको हम दिखाएंगे आगे। तो ये आप देख लिए भाई, यहीं पे दुकान है, आपको आना है पतंग नख लेने। तो हालांकि चाइना मंझा आपको कहीं, तो आप यहाँ पे आके पतंग नख ले सकते हो। रेट बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, पतंग का थोड़ा हाई है, बट नख लैलून आपको सही रेट पे मिल जाएगा यहाँ पे। तो चलो भाई आपको दिखा दिया कहाँ से नख लेना है, कहाँ से आपको पतंग लेना है। दाल मंडी जा सकते हो ज़्यादा लेना है तो। तो फिर चलो मिलते हैं भाई अगले व्लॉग में, तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो।
तब तक के लिए
और फिर
भाई शेयर यार कर दिया करो, बार बार कहना पड़ता है, आप लोग शेयर करते नहीं हो।
हाँ हाँ देखो भाई छोटा भाई भी आ गया हम लोग का, इधर देख के मुस्कुरा रहा है।
सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करिए, देखने के बाद कहेंगे भाई पचास परसेंट देखते हैं कि सब्सक्राइब लोग नहीं किए रहते हैं।
हाँ बोलो सब्सक्राइब करो, क्या करो, सब्सक्राइब करो, एक बार और बोलो तो।
सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब <laughs>
हाँ सब्सक्राइब करो। तो चलो भाई, भाई की बात सुन के आप सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं, हाँ मिलते हैं।
कम से कम इतनी भाई बात रख लो, सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को शेयर करो, जो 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 पतंग उड़ाता है उसको भी।
हाँ और और भाई आप लोगों को हैप्पी खिचड़ी मकर संक्रांति, आप जो भी बोलते हो अपने लैंग्वेज में। चलो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए भाई बाय बाय।
जय हिंद दोस्तों।